अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. मैं उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे, खैर आफ़ियत से होंगे। आज जी मैं बना रही हूँ biryani. सिंपल सी रेसिपी है और बहुत जल्द बनने वाली रेसिपी और इतनी यम्मी बनती है ना जिसका कोई हिसाब नहीं। तो आप ज़रूर बनाइएगा, इसको ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर मैंने अनियन कटिंग कर कर पतीले में ऐड कर दी है। मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ऑयल। और यहाँ पर जी मैं इंतज़ार कर रही थी कि मेरे जो अनियन है वो हो जाएं फ्राई। और यहाँ पर मैं अनियन कर रही हूँ फ्राई। हमारा ना सिलेंडर है तो उसकी हीट इतनी जल्दी नहीं लगती। अगर दूसरी गैस जो होती है ना उसकी तो हीट बहुत जल्दी लगती है ना, उसके साथ जल्दी खाना बन जाता है। सिलेंडर की जो गैस है ना इसके साथ जल्दी खाना नहीं बनता। और यहाँ पर जी हमारे अनियन हो गए थे फ्राई। और मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी चिकन, क्योंकि चिकन मैं इसलिए ऐड करती हूँ, ये भी आप भी ज़रूर इस बात को देखिएगा, आप वैसे भी biryani बनाते होंगे, लेकिन अगर इस तरह ऑयल के अंदर चिकन को ऐड कर देना तो फिर वो चिकन के अंदर से ना स्मेल नहीं आती, जो कच्चेपन की, जैसे पूरा मसाला फ्राई कर लिया, बाद में चिकन ऐड करना, उसको भून के चले जी पानी डाल दें, वो तरीके से ना बनाया करें, क्योंकि उस तरीके से ना स्मेल नहीं जाती चिकन की। मैं तो हमेशा इसी तरीके से बनाती हूँ, तो आप लोग भी ऐसे ही बनाया करें। पहले ना चिकन को अच्छे तरीके से ना फ्राई कर लिया करें उसके साथ। अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ लहसुन और अदरक का पेस्ट, और साथ में ये भी भुन जाएगा ना और चिकन की सारी स्मेल जो है ना वो चली जाएगी। और जी इसके अंदर ऐड कर दी मैंने ग्रीन चिल्ली। अब इसको अच्छे तरीके से भूनेंगे हम। वैसे biryani बनाने के बहुत से वेज़ हैं, लेकिन ये सिंपल सा वे है, मतलब क्विक रेसिपी है, ये जल्दी बन जाने वाली। जैसे कोई गेस्ट आ जाए ना तो जल्दी जल्दी में तो ये ऐसी biryani बनती है, सिंपल सी biryani है। अब जी यहाँ पर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी टमाटर, जो कि मैंने कटिंग करके रखे हुए थे, और इसको कर लेंगे अच्छे तरीके से मिक्स और टमाटर सॉफ्ट होने का करेंगे वेट। यहाँ पर हमारे टमाटर गल रहे हैं, सॉफ्ट सॉफ्ट से हो रहे हैं। यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया इसके अंदर सॉल्ट। वन के जी राइस थे मेरे पास, उसके अंदर मैंने टू एंड हाफ जो है ना वो सॉल्ट ऐड कर दिया। अब यहाँ पर मैं इसके अंदर डालती सूखा धनिया, सूखे धनिए का पाउडर, और दो छोटे ना टीस्पून मैंने डाले इसके अंदर सूखे धनिए के पाउडर के। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दो टीस्पून मैंने डाले इसके अंदर ज़ीरा, और यहाँ पर इसके अंदर डाल दिया मैंने पिसा हुआ गरम मसाला।
और यहाँ पर मैंने डाल दिए सारे इसके अंदर खड़े मसाले, जिसमें थी काली मिर्च, बादियान का फूल और दालचीनी और लौंग। और यहाँ पर मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ क्रश की हुई रेड चिल्ली। अब जी यहाँ पर सारे जो थे ना मसाले मैंने ऐड कर दिए। अब मैं इसको अच्छे तरीके से करूँगी फ्राई। यहाँ पर हमारा मज़ेदार सा biryani का मसाला पक रहा है। थोड़ी सी मैंने रेड चिल्ली इसके अंदर ऐड की है टेस्ट के लिए। इसके अंदर मैंने दो चम्मच biryani मसाले के भी ऐड किए हूँ। मैं इसमें ना वीडियो में ना स्किप हो गई थी, तो दो चम्मच आप भी इसके अंदर biryani मसाले के ऐड कर लेगा, बहुत ही टेस्टी biryani बनती है। और यहाँ पर से ऑलमोस्ट हमारा biryani मसाला हो गया है तैयार, biryani का मसाला हो गया तैयार। देखें अभी हमारा जो मसाला है ना उसने ऑयल छोड़ दिया है। अब जी इसके अंदर मैंने थोड़ी सी डाल दी है इमली टेस्ट के लिए। इसको कर रही हूँ मैं मिक्स। यहाँ पर मैं बना रही हूँ यम्मी से राइस। अब इसके अंदर मैं डाल दूँगी पानी। चलें जी, अब मैंने इसके अंदर डाल दिया है पानी। अब हम पानी का बॉयल होने का करेंगे इंतज़ार। और यहाँ पर मैं इसको कर दूँगी अच्छे तरीके से मिक्स और अब ऊपर दे दूँगी ढक्कन और पानी बॉयल करने का करूँगी इंतज़ार। और यहाँ पर जी मैंने बर्नर भी चेंज कर दिया, दूसरे चूल्हे पे आ गई थी, वहाँ पे ना हीट थोड़ी कम लग रही थी तो मैंने सोचा यहाँ पर रख लेती हूँ, जल्दी बन जाएंगे। और यहाँ पर जी हमारा पानी बॉयल हो चुका था और इसके अंदर ऐड कर दिए मैंने राइस। और सॉल्ट मैंने चख लिया तो सॉल्ट बिल्कुल ठीक था। यहाँ पर मैं करूँगी इसको मिक्स। और आप भी biryani ज़रूर इस टाइप पे बनाइएगा, सीरियसली बहुत ही अच्छी बनती है, बड़ी मज़े की यमी सी biryani बनती है। आप लोग ज़रूर बनाइएगा इस वे से biryani और बाद में मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपकी biryani कैसी बनी। और यहाँ पर जी हमारे बन रहे थे चावल और पानी थोड़ा सा खुश्क हो गया था और थोड़ा बहुत रह गया था।
और अब जी यहाँ पर मैं लगाने लगी थी चावलों को दम, क्योंकि पानी हमारा खुश्क हो चुका था। और मैं इसके ऊपर डालूँगी फूड कलर। अब मैं इसके ऊपर डालने लगी ज़रदा रंग। और ये देखें जी मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ। और यहाँ पर जी लगा दिया है मैंने दम। यहाँ पर हमारा दम लग चुका था। और देखें हमारे कितने मज़ेदार से चावल बनकर हो गए हैं तैयार। और आप भी इस तरह ज़रूर बनाइएगा। और मेरे चैनल अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा।